जय हिंद, नमस्कार, राम राम। आप सभी साथियों का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel SSC reasoning GK पर स्वागत है। तो साथियों, आप सबको पता होगा कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने जो हरियाणा पुलिस की भर्ती होनी थी 6000 पदों पर, तो उसका नोटिफिकेशन है जो अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर कल 12 तारीख को डाल दिया था। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे भाई, जो यह भर्ती है तो इसमें काफ़ी चेंजमेंट की उन्होंने, तो हर चीज़ का ऊपर बात करेंगे भाई कि ये भर्ती इसके फॉर्म कब से कब तक अप्लाई होंगे, सिलेबस इसमें क्या रहेगा, एज लिमिट क्या है इसमें, कौन बच्चा ये फॉर्म अप्लाई कर सकता है, कितने बच्चे हैं पीएमटी पीएसटी के लिए बुलाएंगे, जो आपका एग्ज़ाम है भाई तो एग्ज़ाम में कितने बच्चे बैठेंगे और एग्ज़ाम वो आपका कितने नंबर का होगा, नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं, हर चीज़ के ऊपर बात करेंगे भाई। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करेंगे, तो वीडियो को भाई पूरा देख लेना, कोई भी स्किप मत करना। तो सबसे पहले तो सभी मेरे साथी एक बार भाई वीडियो को लाइक कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई वो साथी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो साथी ये नोटिफिकेशन है जो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने 12 तारीख को अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया, इसको कल ही इसको जारी किया था। तो भाई इसमें जो फॉर्म अप्लाई की जो स्टार्टिंग डेट है तो वो है आपकी 20 फरवरी। तो 20 फरवरी से आपके जो है फॉर्म अप्लाई होंगे और जो क्लोजिंग डेट रहेगी आपकी, जो लास्ट डेट है इसमें फॉर्म अप्लाई की, तो वो 21 मार्च है, यानी कि एक महीने तक आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो अभी बात आती है भाई फॉर्म अप्लाई कौन कर सकता है इसमें, तो इसमें भाई फॉर्म अप्लाई कर सकता है सिर्फ जो बच्चा CET पास है, जिस बच्चे ने CET दिया था और वो CET पास है, क्वालिफाई है, तो वही बच्चा सिर्फ हरियाणा पुलिस के फॉर्म अप्लाई कर सकता है। इसके अलावा कोई भी बच्चा जिन्होंने CET नहीं दिया या जिन्होंने CET के बाद में जिन्होंने प्लस टू की है, तो वो भी बच्चा फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकता। तो अभी बात करते हैं जो फीस रहेगी आपकी, फीस क्या रहेगी। तो भाई फीस है जो आपकी, इसमें कोई पैसा नहीं लगेगा, बिल्कुल जीरो फीस रहेगी इसमें, ठीक है। तो जीरो फीस रहेगी इसमें, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। तो अभी आगे बातचीत करते हैं, आगे क्या दिया इन्होंने। तो साथियों 6000 पदों पर यह भर्ती है और जो बच्चा CET पास है तो वही बच्चा इसके अंदर फॉर्म अप्लाई कर सकता है, इन्होंने साफ लिखा हुआ है इसके अंदर। और जो फॉर्म अप्लाई की जो स्टार्टिंग डेट है वो 20 फरवरी है और लास्ट डेट है जो 21 मार्च तक आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक ये पोर्टल खुला रहेगा, तो तब तक आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो साथियों अभी बात करते हैं जो पोस्ट है, तो 5000 पोस्ट इसके अंदर मेल कांस्टेबल की है। तो इसमें कैटेगरी वाइज दे रखा है भाई, जैसे जनरल की 1800 है, एससी की 900 है, बीसीए की 700 पोस्ट है, बीसीबी की 400 पोस्ट और ईडब्ल्यूएस की 500 पोस्ट है। तो इसमें कैटेगरी वाइज दे रखा है। ये नीचे दे रखी इन्होंने एक्स सर्विसमैन की, जो जनरल का एक्स सर्विसमैन है उसकी 350 और एससी का एक्स सर्विसमैन उसकी 100 पोस्ट है और बीसीए के एक्स सर्विसमैन की 100 पोस्ट है और जो एक्स सर्विसमैन है बीसीबी का तो उसकी 150 पोस्ट है। इसमें कैटेगरी वाइज सब दे रखी है। तो अभी बात करते हैं जो फीमेल कांस्टेबल है, तो इनकी 1000 पोस्ट है फीमेल कांस्टेबल की तो जो जनरल की फीमेल है तो इनके लिए साढ़े तीन सौ साठ पोस्ट हैं। जो एससी की महिलाएं हैं तो इनके लिए 180 पोस्ट, बीसीए की महिलाओं के लिए 140 पोस्ट और बीसीबी की महिलाओं के लिए 80 पोस्ट और ईडब्ल्यूएस की जो महिला है तो इनके लिए 100 पोस्ट है। और जो एक्स सर्विसमैन महिलाएं हैं तो जनरल के लिए 70 है और एससी के लिए 20 और बीसीए के लिए 20 और बीसीबी के लिए 30 पोस्ट हैं। तो भाई ये पोस्ट है टोटल 6000 पोस्ट है, कैटेगरी वाइज दे रखी है। तो अभी बात करते हैं भाई जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तो वो क्या चाहिए। तो सबसे पहले इन्होंने दिया है कि प्लस टू पास होना चाहिए भाई, किसी भी बोर्ड से अगर आपने प्लस टू पास हो आप और सी टी पास हो तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। दूसरे नंबर पे क्या दिया इन्होंने कि मैट्रिक के अंदर हिंदी और संस्कृत है सब्जेक्ट होना चाहिए, तो ये तो सबके पास ही होता है हिंदी सब्जेक्ट। तो जो तीसरे नंबर पर जो दे रखा है इन्होंने, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये क्या लिखा है इन्होंने कि जो हायर एजुकेशन के जो पहले नंबर मिलते थे तो उसके भी आपको कोई भी नंबर एक्स्ट्रा नंबर नहीं मिलेगा। पहले क्या है, किसी के पास डिप्लोमा होता था या एम ए बी ए जिन्होंने कर रखी तो उनको एक्स्ट्रा नंबर मिलते थे, कितने 7 नंबर तक एक्स्ट्रा मिलते थे। तो इस भर्ती के अंदर अगर आपने डिप्लोमा आपके पास या आपने एम ए बी ए कर रखी है, बी कॉम कर रखी, कुछ भी कर रखा है तो कोई भी एक्स्ट्रा नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट थी आपको बतानी। तो अभी बात करते हैं भाई पे स्केल की। जो पे स्केल है भाई जो पुलिस डिपार्टमेंट का, तो पे स्केल इसका ये रहेगा भाई आपका 21,700, क्योंकि ग्रुप सी लेवल 3 की ये भर्ती है, ग्रुप सी के अंदर आती है, तो 21,700 आपका इसमें पे स्केल रहेगा। तो अभी बात करते हैं भाई जो एज है, तो एज इसमें आपकी क्या रहेगी। तो भाई एज आपकी जो है पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर 18 से 25 साल होती थी, तो इसके अंदर आपको 3 साल की छूट दी गई है, यानी कि जो जनरल की जो एज रहेगी अभी 28 साल तक एज रहेगी, 28 साल जनरल की रहेगी। ओबीसी की बात करें तो उनको भी 3 साल की छूट है, और एससी कैटेगरी की बात करें तो उनको 5 साल की जो छूट मिलती थी पहले और 3 साल और, यानी कि एससी कैटेगरी की जो अभी जो एज है इसमें जो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं तो 33 साल तक इसकी एज रहेगी, किसकी, एससी कैटेगरी की। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई, क्राइटेरिया फॉर सिलेक्शन है एग्जामिनेशन। तो इसको ध्यान से जो सुनना भाई, जो आपका सिलेक्शन है तो वो किस हिसाब से होगा। तो सबसे पहले तो क्या CET पास तो आपको होना ही चाहिए, ये इन्होंने साफ लिखा हुआ है। उसके बाद क्या है, इस भर्ती में पहले पीएमटी और जो पीएसटी आपका ये टेस्ट होंगे रनिंग वगैरह, तो लास्ट में इसमें क्या आपका एग्जाम होगा। तो एग्जाम के अंदर इन्होंने क्या कहा है कि 4 गुना बच्चों को ही सिर्फ ये एग्जाम के अंदर बैठाएंगे, यानी कि 6000 पोस्ट है तो 5000 मेल कांस्टेबल की और 1000 फीमेल कांस्टेबल की है, तो टोटल है 24,000 बच्चों से ये एग्जाम लेंगे। तो उसके अंदर 20,000 बच्चे होंगे मेल कांस्टेबल वाले और 1000 है जो महिलाएं होंगी फीमेल कांस्टेबल के लिए, तो 4000 महिलाएं हैं फीमेल कांस्टेबल के अंदर टेस्ट देंगी। तो यानी कि टोटल 24,000 बच्चों को ये 4 गुना बच्चों को ये टेस्ट के अंदर बैठाएंगे।
तो अब बात ये आती है कि कितने गुना बच्चों को ये बुला सकते हैं। तो भाई ये सात गुना बच्चों को भी बुला सकते हैं, दस गुना बच्चों को भी बुला सकते हैं। ये जो है एसएससी के ऊपर ये डिपेंड करता है वो कितने गुना बच्चों को बुलाएंगे। तो अभी तक उन्होंने कोई क्लियर नहीं किया इन्होंने कि सात गुना बुलाने या दस गुना बुलाने हैं, तो ये उनकी मर्जी अगर वो सात गुना बुलाते हैं या दस गुना बुलाते हैं। लेकिन लास्ट में एग्जाम में चौबीस हज़ार बच्चे ही हैं सिर्फ एग्जाम देंगे। तो अगर ये एक बार बुलाते सात गुना बच्चों को तो भाई P M T P S T के अंदर काफ़ी बच्चे निकलेंगे, कोई हाइट हाइट के अंदर भी निकलेगा। अगर तब चौबीस हज़ार बच्चे नहीं बचते तो ये दोबारा से फिर बुलाएंगे बच्चों को, क्योंकि चौबीस हज़ार बच्चे इन्होंने पूरे करने हैं। जब तक चौबीस हज़ार बच्चे नहीं पूरे होंगे तो जब तक इसका एग्ज़ाम नहीं होगा, चाहे इनको तीन बार बुलाना पड़े या चार बार बुलाना पड़े बच्चों को, तो ये उन्हीं बच्चों को बुलाएंगे जो टॉप होंगे सीटी के अंदर। तो साथियों अभी बात करते हैं जो आपकी रनिंग होगी, तो रनिंग है वो कितने किलोमीटर की और उसमें टाइम क्या रहेगा आपका। तो सबसे पहले बात करते हैं जो मेल कांस्टेबल के लड़के हैं तो उनकी रनिंग होगी ढाई किलोमीटर की। तो ढाई किलोमीटर की आपकी रनिंग होगी और उसमें आपका टाइम रहेगा बारह मिनट, यानी कि बारह किलोमीटर के अंदर आपको ढाई किलोमीटर रनिंग है ये क्लियर करनी होगी। और जो महिलाएं हैं तो महिलाओं को भाई एक किलोमीटर की रनिंग करनी है और वो भी कितने छः मिनट के अंदर महिलाओं को एक किलोमीटर रनिंग है जो क्लियर करनी होगी। और जो एक किलोमीटर रनिंग है, ये एक किलोमीटर रनिंग है जो एक्स सर्विसमैन भाई है तो एक्स सर्विसमैन है जो उनके लिए भी एक किलोमीटर रनिंग है और उनका टाइम है पाँच मिनट का, यानी कि एक्स सर्विसमैनों को पाँच मिनट में एक किलोमीटर रनिंग है वो क्लियर करनी होगी। तो ये है आपकी रनिंग। तो अभी बात करते हैं जो सिलेबस है, सिलेबस क्या रहेगा इसके अंदर। तो भाई सिलेबस से पहले बात कर लेते हैं जो नॉलेज टेस्ट आपका वो होगा भाई साढ़े चौरानवे नंबर का, ठीक है, साढ़े चौरानवे नंबर का आपका नॉलेज टेस्ट होगा। तो साढ़े चौरानवे नंबर का जो नॉलेज टेस्ट होगा तो ये साढ़े पाँच नंबर है, ये साढ़े पाँच नंबर कहाँ गए? तो भाई ये साढ़े पाँच नंबर है, तीन नंबर है ये एनसीसी वालों के, और ढाई नंबर है जो आर्थिक स्थिति के आधार पर ये दिए जाएंगे, ठीक है। साढ़े चौरानवे नंबर का आपका पेपर होगा, बाकी ये ढाई नंबर मिलाकर पूरे सौ नंबर हो जाते हैं, ठीक है। तो साढ़े चौरानवे नंबर का जो आपका रिटन टेस्ट होगा इसके अंदर। अभी आगे देखिए, तो ये देखिए इन्होंने लिखा हुआ कि जो साढ़े पाँच नंबर है किसके, तीन नंबर है जो ये एनसीसी वालों के हैं, और ये जो ढाई नंबर है ये आपको आर्थिक स्थिति के आधार पर ये ढाई नंबर दिए जाएंगे। बात करते हैं भाई इसमें सिलेबस क्या रहेगा आपका। तो जो साढ़े चौरानवे नंबर का एग्जाम होगा तो किस किस सिलेबस से आपका एग्जाम होगा। तो ये भाई इन्होंने साफ लिखा हुआ सिलेबस है जो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका सिलेबस दिया हुआ इन्होंने, वही है reasoning, math, science, agriculture, animal husbandry, तो यही सिलेबस रहेगा इसके अंदर। और इन्होंने इस क्या दिया है इसके अंदर कि जो दस परसेंट क्वेश्चन है वो आप क्या आएंगे बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, यानी कि कंप्यूटर के भी इसके अंदर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे दस परसेंट। तो दस परसेंट इसमें यानी कि सात आठ क्वेश्चन है जो आपके इसमें कंप्यूटर से भी आएंगे, नॉर्मल क्वेश्चन आएंगे, ज़्यादा हार्ड नहीं, तो नॉर्मल आपके इसमें कंप्यूटर से भी क्वेश्चन आएंगे। और बीस परसेंट है जो वो आपकी हरियाणा से संबंधित यानी कि हरियाणा जीके आएगी इसके अंदर, ठीक है। तो प्लस टू बेस पर ही है जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे इसके अंदर, कोई ज़्यादा ये नहीं कि एम ए बी ए के क्वेश्चन आएंगे, तो प्लस टू लेवल तक ही आपसे इसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
तो साथियों अभी बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की। तो काफ़ी बच्चे इसमें गलती करेंगे जब एग्जाम होगा, तो इसको ध्यान से सुन लेना। तो बात करते हैं अभी पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन की। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान से सुनना। जो आपका एग्जाम होगा वो होगा साढ़े चौरानवे नंबर का, कितना 94.5 नंबर का आपका एग्जाम होगा। तो उसके अंदर क्या है, आपके 100 क्वेश्चन आएंगे पेपर के अंदर। कितने क्वेश्चन आएंगे, 100 क्वेश्चन। तो एक क्वेश्चन वो रहेगा आपका 0.945 नंबर का, यानी कि 100 क्वेश्चन है तो एक क्वेश्चन आपका रहेगा 0.945 नंबर का। और जो आपका टेस्ट होगा वो ऑफलाइन होगा, यानी कि ओएमआर शीट पर आपका टेस्ट होगा ये। और इसमें आपको टाइम दिया जाएगा 100 मिनट का, ठीक है, 100 मिनट का टाइम दिया जाएगा। और जो ये 5 मिनट का टाइम दे रखा है तो ये किसके लिए है, क्योंकि आपसे क्या है, आपके ओएमआर शीट के अंदर 5 ऑप्शन मिलेंगे आंसर के अंदर। अगर आप किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं जानते तो उसको क्या है, आपको पांचवा जो ऑप्शन मिलेगा तो उसको आपको भरना पड़ेगा। तो 5 मिनट लास्ट में आपको ये मिलेंगे, तो टोटल 105 मिनट का आपको टाइम मिलेगा, ठीक है। और सभी क्वेश्चन है आपको कंपलसरी है, जो ओएमआर शीट में है सभी क्वेश्चन के आंसर आपको भरने पड़ेंगे। अगर नहीं आता जो क्वेश्चन आपको, तो जो पांचवा ऑप्शन होगा तो उस पांचवा ऑप्शन को आपको भरना पड़ेगा। अगर आप वो पांचवा ऑप्शन नहीं भरते हो, खाली छोड़ देते हो पांचों, तो उसके अंदर क्या है, नेगेटिव मार्किंग आपकी 0.945, ठीक है। तो इसलिए 100 के 100 क्वेश्चन है, सबके आपको आंसर देने होंगे। जिस क्वेश्चन का आपको आंसर नहीं आता तो जो पांचवा ऑप्शन है तो आप उसको भर देना, और जिसका आता है तो आप वो जो क्वेश्चन सही है तो आप उसी को भरना। तो यानी कि वैसे नेगेटिव मार्किंग नहीं है इसके अंदर, नेगेटिव मार्किंग है इसके अंदर। अगर आप किसी भी क्वेश्चन का अगर आप जवाब नहीं देते तो नेगेटिव मार्किंग है। बाकी अगर आपका ऑप्शन गलत मिला तो उसके अंदर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो ये आप ध्यान रख लेना, यानी कि 100 के 100 क्वेश्चन आपको कंपलसरी वो क्वेश्चन उनके जवाब आपको देने पड़ेंगे। अगर आप नहीं देते हो, किसी को खाली छोड़ कर आ जाते हो, तो उसके आपके नेगेटिव मार्क है 0.945, यानी कि एक क्वेश्चन अगर आपने छोड़ दिया तो एक आपका जो सही क्वेश्चन है तो वो आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो इसका आप अपने दिमाग में बैठा लेना इसको कि सभी क्वेश्चनों के आपको आंसर देने ही देने हैं इसके अंदर। तो ये थी भाई मेन मेन चीज़ इसमें, तो बाकी तो इसके अंदर ऐसा और कुछ नहीं दिया हुआ, तो यही थी आपका काम की चीज़। तो साथियों अगर आपको ये पूरा पढ़ना तो इसको मैंने हिंदी में कन्वर्ट करके अपने Telegram Channel पर डाल दिया हुआ है, तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। हमारा Telegram Channel है Ssc Reasoning GK, Ssc Reasoning GK नाम से हमारा Telegram Channel है, तो आप इसको ज्वाइन कर लेना। इसका लिंक जो मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो जितनी भी हम क्लास लेते हैं भाई हरियाणा जीके या जो भी अभी हम तैयारी करेंगे तो उसके सभी के पीडीएफ भी मैं इसके ऊपर डालूंगा हमारे Telegram Channel पर। और जो भी नई अपडेट आती है, वीडियो नहीं बना पाते तो वो अपडेट हम अपने चैनल पर डाल देते हैं, तो आप हमारे Telegram Channel को एक बार जो ज़रूर ज्वाइन कर लेना। और सभी साथी जाने से पहले तो एक बार भाई वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं फिर, जय हिंद जय भारत, धन्यवाद।